दोस्तों, आज हम बनाने वाले हैं tikki papdichaat. बहुत आसानी से बन जाती है और बहुत टेस्टी होती है। तो देखिए कैसे बनती है। सबसे पहले हमको चाहिए कुछ खाली बर्तन और फिर चाहिए बर्तनों में सामान। <laughs> दो टिक्की, दो पापड़ी और हमको चाहिए टिक्की। बहुत आसान है, आलूओं में पोहा डाल के टिक्की बना लीजिए। और हमको चाहिए कुछ हरी मिर्चें, काले चने या सफ़ेद चने में से जो भी अवेलेबल हो, आ, कुछ कटा प्याज, उबले हुए आलू कटे हुए, इमली की चटनी, हरी चटनी और दही। दही को थोड़ा सा फेंट लें चीनी डाल के, और नमक स्वाद अनुसार। चलिए सबसे पहले इनको तोड़ लीजिए टिक्की और पापड़ी को। फिर डालते हैं थोड़ी सी हरी मिर्च और काले चने। और इसके बाद चटनी से पहले हरे उबले आलू। उबले आलू डालने के बाद थोड़ी सी इमली चक्की चटनी, थोड़ी सी या ज़्यादा सी अपने स्वाद के अनुसार। वैसे मेरे को तो थोड़ी ज़्यादा डालनी अच्छी लगती है और पूरी प्लेट के हिसाब से चार पाँच चम्मच तो डली जाते हैं। और इसके बाद नमक, थोड़ा सा नमक स्प्रिंकल कर दीजिए, जितना भी आपको अच्छा लगे, थोड़ा सा तो करना ही। अच्छा, हरी चटनी से पहले हम दही डालेंगे। दही अच्छे से फिटा हुआ है, एक चम्मच इसमें दही चीनी डली हुई है। दही के बाद हरी चटनी, और हरी चटनी के बाद हम इसमें थोड़ा सा प्याज डालेंगे। अब ये ऑप्शनल है, अगर आपको अच्छा लगता है तो आप प्याज डालिए, अगर आपको अनार अच्छा लगता है तो आप अनार के दाने भी डाल सकते हैं। ये रेडी हो गई आपके लिए। इसको ज़रूर ट्राई करिएगा और बताइएगा कैसा बना है। और अगर ये वीडियो अच्छी लगी है तो जल्दी से मेरे चैनल को लाइक करिएगा और सब्सक्राइब कर दीजिएगा।